नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अक्षय विनोद शुक्ल। चीन पर हालात काफी संजीदा है। पेंगोंग साउथ में तीसरी बार खदेड़े जाने से चीन के अंदर एक डर बैठ गया है कि कहीं भारत की तरफ से कोई बड़ा एक्शन, कोई नया एक्शन तो नहीं देखने को मिल सकता है। इसलिए चीन ने LAC के पास काफी तादाद में PLA के जवानों को तैनात कर दिया है। इधर भारत ने भी पूरी तैयारी कर रखी है कि अगर चीन ने जरा भी हिमाकत की तो इस बार अक्साई चीन में तिरंगा लहराता नजर आएगा।
गलवान से भगाया, पैंगोंग में पीटा, ब्लैक टॉप से घसीटा, हेलमेट से हटाया, रेजिंग में रगड़ा, रेजान में दम घोट दिया। चीन में मची हाहाकार, अब अक्साई चीन की बारी। हिंदुस्तान के जोश के आगे चीन चिल्ला रहा है, दुहाई मांग रहा है, गुहार लगा रहा है, किसी भी तरह भारत उसे बख्श दे। लेकिन हालात अब पूरी तरह बदल चुके हैं। नए भारत का सीधा सपाट एजेंडा है, दुश्मन पर रहम नहीं करना है, बल्कि उसके घर में घुसकर मारना है। चीन इस बात को अच्छी तरह समझ रहा है, इसीलिए उसने सैनिकों को LAC के पास लगा दिया है। दरअसल ये उसका डर है कि कहीं अब अक्साई चीन ना हाथ से चला जाए। सबसे पहले ये समझिए कि चीन के सैनिक LAC के पास कहां पहुंच गए हैं और कहां पर भारत ने मिरर डिप्लॉयमेंट किया है। भारतीय सैनिक Thakung top, black top, helmet top, Chushul, Gurang hill, Magar hill, Rezang La, Rechin La पर काबिज हैं। ये वो पहाड़ी एरिया है जहां से पैंगोंग साउथ में LAC पर बनी सभी चीनी सैनिकों की पोजीशन पर नजर रखी जा सकती है। खास तौर से चुशूल के सामने पड़ने वाली मोल्डो पोस्ट भारतीय सैनिकों की घेराबंदी में आ चुकी है। चुशूल के सामने मोल्डो के पास का इलाका स्पांगुर कहलाता है, जो स्पांगुर झील के पास है। यहाँ पर 1962 से चीनी सैनिकों ने कब्जा किया हुआ है। PLA सैनिकों की पोस्ट यहाँ से कभी हिली नहीं, लेकिन अब चीन को खतरा पैदा हो गया है कि कहीं मोल्डो पर कब्जा ना हो जाए और भारतीय सैनिक स्पांगुर झील तक ना पहुंच जाएं, क्योंकि 29-30 अगस्त को भारतीय सैनिकों ने रेचिन और रेजांगला से चीन को खदेड़ दिया था।
China ने चुमार क्षेत्र पे जो आक्रामकता दिखाई उसमें भी उसको मुंह की खानी पड़ी और भारत ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। पूरे विश्व के सामने भारत का शौर्य बढ़ा है।
चीन रेजिंग और रेजांगला में पिटने से इस कदर बौखला गया कि उसने कई बटालियन LAC के पास लगा दी और खास तौर से उन पोस्ट के सामने जहां से उसे खदेड़ा गया था। उन पोस्ट को पाने के लिए उसके सैनिक पूरी कोशिश कर रहे हैं। 7 अगस्त को नुकीले हथियारों को लेकर पहुंचे थे, जहां से उन्हें फिर खदेड़ा गया। इस वक्त चीनी सैनिकों ने ब्लैक टॉप के पास एक बटालियन, तो वहीं मोल्डो से आगे चुशूल की तरफ 2 बटालियन, जबकि रेचिन ला और रेजांगला में 2 बटालियन लगाई हुई हैं, जिनके साथ टैंक्स भी हैं। दरअसल ये भारत का चीन को वो जवाब था जैसा उसने पैंगोंग नॉर्थ में किया। भारत ने वैसी ही चाल पैंगोंग साउथ में चल दी। दोनों देश काफी वक्त से LAC पर अपनी अपनी पोजीशन पर थे। यथास्थिति बदलने की कोई गुंजाइश नहीं थी, लेकिन चीन की विस्तारवादी साजिश ने हालात को बदलने की कोशिश की। वो पैंगोंग नॉर्थ में सिरिजे पोजीशन से आगे बढ़कर फिंगर 2 तक आ गया था, जिसे बाद में फिंगर 4 तक खदेड़ दिया गया, लेकिन चीन सिरिजे पोजीशन पर नहीं गया। ऐसे में भारत ने पैंगोंग साउथ में उसकी पोजीशन से उसे खदेड़ दिया, जिसमें सबसे अहम ब्लैक टॉप और रेचिंग रेजंगला है। चीन इस वक्त इस कदर परेशान है कि वो किसी भी सूरत में अपनी पैंगोंग साउथ वाली पुरानी पोजीशन पर जाना चाहता है। जिनपिंग ने भी चीनी सेना के कमांडर्स को लताड़ लगाई थी, इसीलिए 7 सितंबर को चुशूल के मुखपरी इलाके में चीनी सेना ने घुसपैठ की कोशिश की, फायरिंग भी की, लेकिन उसकी फ्रंटियर फोर्स के जांबाजों के आगे एक ना चली। इसलिए चीन ने युद्ध जैसे हालात पैदा कर दिए हैं। लेकिन वो ये भूल रहा है कि अगर उसने हिमाकत करने की जरा भी कोशिश की तो ब्लैक टॉप के बाद अगली बारी मोल्डो पोस्ट की है, जिससे आगे का रास्ता अक्साई चीन तक जाता है।
तो जिस जगह पर चीन ने अपने सैनिकों की तैनाती की है वो दोनों देशों के लिए सामरिक तौर पर काफी अहम है। उसी जगह पर 62 में सबसे भयंकर युद्ध हुआ था। उस वक्त चुशूल और रेजोंग में सबसे ज्यादा चीनी सैनिक ढेर हुए थे और चीन चुशूल से आगे नहीं बढ़ पाया था। और अब तो ये न्यू इंडिया है जो किसी भी कीमत पर चीन के तेवर बर्दाश्त नहीं करेगा। इसीलिए भारत ने PLA सैनिकों के ठीक सामने टैंक तैनात कर दिए।
T-90 tank गरजने को तैयार है। होवित्जर होश उड़ाने को अलर्ट है।
वो फोर्स चीन को बर्बाद करने को बेताब है। और इन सब के बीच LAC पर पूर्वी लद्दाख में ही 40,000 से ज्यादा भारतीय जवान चीनी सैनिकों को खदेड़ने के लिए हर वक्त मुस्तैद हैं। हालात कितने खतरनाक हो चले हैं वो भारतीय सेना के जवानों के अग्रिम मोर्चे पर हथियारों के साथ तैनाती से साफ पता लगता है, क्योंकि अब चीन को एक भी मौका नहीं देना है कहीं चीन 62 वाली साजिश फिर से ना रचे। इसीलिए इस बार तैयारी फुल प्रूफ है। खास तौर से ITBP के जवानों को सबसे आगे रखा गया है। ऊंची पहाड़ियों पर बनी पोस्ट पर फ्रंटियर फोर्स के जांबाज हैं। चुशूल और रेजांग इलाके में T-90 और होवित्जर लगाए गए हैं और मोल्डो के अलावा स्पांगुर इलाके पर बोफोर्स ने निशाना साधा हुआ है। और इतना ही नहीं, फाइटर जेट मिग लगातार एयर पेट्रोलिंग कर रहे हैं, जिसमें कॉम्बैट हेलीकॉप्टर साथ दे रहे हैं। सबसे ज्यादा तनावपूर्ण हालात चुशूल और रेजांग ला के पास हैं, क्योंकि ये वो इलाका है जहां चीन हमेशा से कब्जे का ख्वाब देखता रहा है, जबकि इस बार हमने उसे चुशूल और रेजांग ला के पास ऊंची पहाड़ियों से भी उसे डिलोकेट कर दिया। भारत और चीन दोनों के लिए ही रेजांग और चुशूल का इलाका सबसे अहम इसलिए भी है क्योंकि ये इलाका पहाड़ियों से घिरा है और थोड़ा समतल है।
आप लगातार रहिए हमारे साथ, क्योंकि खबरें देश और जहान की, यानी खबरें Zee Hindustan.
सफर पर हैं और ढूंढ रहे हैं खबर, खबरों में ढूंढ रहे हैं अपना शहर। टॉप न्यूज, ब्रेकिंग और हर अपडेट TAMIL, MALYALAM, TELUGU और KANNADA, हिंदी के साथ 5 भाषाओं का पंच, सबसे नया, सबसे अनूठा न्यूज ऐप। बस एक क्लिक दूर, Zee Hindustan. डाउनलोड करें और बाखबर रहें।